हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आपको एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। मेरे प्रिय साथियों, आज हम इस कार्यक्रम के दौरान आपके साथ जो बात करने वाले हैं जिस विषय पर, वो है रुद्राक्ष को लेकर के। और रुद्राक्षों में भी देखिए अलग अलग मुखी रुद्राक्ष होते हैं। ये तो हमारे जो आप दर्शक गण हैं, जो हमारे आप प्रिय साथी लोग हैं, मित्र हैं, बहुत लोग उनमें से इस बात को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि एक मुखी से लेकर के ये यूँ तो काफ़ी आगे तक होता है, लेकिन 28-30 तक भी जाता है। लेकिन ये है कि जो ज़्यादा जिनका उपयोग होता है वो एक मुखी से लेकर के और 21 मुखी तक ही होते हैं, और बहुत अत्यधिक उपयोग में जो आते हैं वो एक से लेकर के, एक मुखी से लेकर के chaudah mukhi तक। बाकी गौरी शंकर रुद्राक्ष है, कुछ और अलग से भी रुद्राक्ष होते हैं। और आज हम चर्चा करेंगे आपसे जो 14 मुखी रुद्राक्ष होता है, इसको किन जातकों को धारण करना चाहिए और किस परेशानी के लिए करना चाहिए। ये 14 मुखी रुद्राक्ष धारण करने पर किस प्रकार के जातक को अपने जीवन में लाभ प्राप्त होते हैं, या किन परेशानियों को अगर वो दूर करना चाहते हैं, उनका निराकरण चाहते हैं, तो वो 14 मुखी रुद्राक्ष धारण करने पर परेशानियां दूर हो सकती हैं, समस्याओं का हल हो सकता है। वो कौन सी समस्याएं हैं, इस चर्चा में हम उनके विषय में भी बात करेंगे, और किन किन बातों को लेकर के 14 मुखी रुद्राक्ष जीवन में लाभ देता है, इसके विषय में भी ये सारी चर्चा आपसे करेंगे। तो मेरे प्रिय साथियों, ये 14 मुखी रुद्राक्ष भगवान शंकर जी के तीसरे नेत्र से गिरा आंसू 14 मुखी रुद्राक्ष के रूप में अवतरित हुआ था। और जो व्यक्ति इसको नियमित रूप से पहनता है उसको शांति मन में और उत्साह दोनों में ही उसकी वृद्धि होती है। शांति भी देता है मन को, पीस। अगर आपका मन अशांत रहता है, एंग्जाइटी रहती है, परेशानी बहुत रहती है, टेंशन बहुत रहती है, तो आप 14 मुखी रुद्राक्ष जरूर धारण कीजिए। हम तो यही आपको सुझाव देंगे। और व्यक्ति जो छोटी-छोटी सी बातों को लेकर के निराश हो जाते हैं जल्दी और उनका मतलब नर्वस हो जाते हैं, तो उनका उत्साह में भी ये वृद्धि करता है।
और जीवन में इन दोनों चीज़ों की ही बहुत आवश्यकता है। अगर हम अपने जीवन के कार्यों को सफलतापूर्वक उन्हें पूरा करना चाहते हैं या हमारी ऐसी इच्छा है, तो हमारे लिए ये आवश्यक है कि मन की शांति भी हो और मन में उत्साह भी हो कार्य के प्रति, जो कि chaudah mukhi rudraksha से मिलता है धारण करने पर। साथियों, इसके स्वामी हनुमान जी को माना गया है। हनुमान जी हैं chaudah mukhi rudraksha के स्वामी। और ये chaudah mukhi rudraksha उन लोगों के लिए भी बहुत उपयोगी होता है। आपको बताना चाहेंगे कि जिनको संतान प्राप्ति में परेशानी हो रही हो, हाँ जी, उनके लिए भी बड़ा लाभकारी है ये। और हम तो ऐसी बात कहेंगे आपको कि अगर संतान प्राप्ति में समस्या आ रही है तो आप पति और पत्नी दोनों ही इसको धारण करें, chaudah mukhi rudraksha को। वैसे ये सबसे कीमती दिव्य रत्न है और ये व्यक्ति की एक, एक तरीके से जो छठी इंद्रिय होती है ना, सिक्स सेंस जिसको हम कहते हैं, उसको भी जागृत करने का कार्य करता है। और इसको धारण करने वाले व्यक्ति को भविष्य में होने वाली घटनाओं का पहले से ही एहसास हो जाता है, आभास हो जाता है। ये chaudah mukhi rudraksha को धारण करने का ये भी एक चमत्कार देखने को मिलता है उन व्यक्तियों को अपने जीवन में जो chaudah mukhi rudraksha को धारण करते हैं। और ऐसे व्यक्ति के द्वारा लिए गए छोटे बड़े जो भी निर्णय होते हैं वो जीवन में कभी गलत साबित नहीं होते। और सभी प्रकार की विपत्तियों से भी व्यक्ति को ये मुक्त करवाता है, छुटकारा दिलवाता है। और ये रुद्राक्ष व्यक्ति को बुरी आत्माएँ या काला जादू जैसी चीज़ों से भी बचाता है। कहते हैं ना, ऊपरी हवाएँ कुछ आ रही हैं व्यक्ति को, तब भी ये बहुत बहुत उपयोगी होता है इसको धारण करना, इस उस जातक के लिए, उस व्यक्ति के लिए। और ये रुद्राक्ष जो है व्यक्ति को शनिदेव से मिलने वाले जो कष्ट हैं उनसे भी बचाव करता है, उनसे भी बचाता है। जी हाँ, यदि आपकी कुंडली में शनि की स्थिति अच्छी नहीं है, शनि अशुभ स्थिति में है, तो जब भी उनकी महादशा आपके जीवन में या अंतर्दशा या प्रत्यांतर दशा या सूक्ष्म दशा आएगी या साढ़े साती आएगी आपके जीवन में या ढैया आएगी, निश्चित रूप से उसके दुष्परिणाम आपको शनिदेव देंगे ही देंगे, उनके द्वारा मिलेंगे ही। तो उनसे भी आपको ये मुक्त करता है, उनसे भी आपको छुटकारा दिलाता है chaudah mukhi rudraksha.
और साथियों, इसको दाहिने हाथ या गले में धारण करना चाहिए, या तो दाहिने हाथ में या फिर गले में। और यह व्यक्ति की छाती पर टच करना चाहिए, इसका ध्यान रखें, पेट पर टच ना करें, उस हिसाब से आप इसको धारण करें। देखिए, इसकी जो ऊपरी सतह होती है रुद्राक्ष की, उस पर चौदह धारियां होती हैं, उससे इसकी पहचान होती है कि ये चौदह मुखी है। और इसको धारण करने वाले को भगवान शिव और शक्ति दोनों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। शक्ति कौन? मां भगवती। और इसे पहनकर व्यक्ति का जो वर्तमान और भविष्य दोनों ही सुखद और बेहतर होते हैं। और इसकी विशेषता एक ये भी है साथियों कि ये तुरंत परिणाम देना शुरू कर देता है, समय नहीं लगाता। अगर आप इसके नियमों को भली भांति उनका पालन कर रहे हैं, रुद्राक्ष को धारण करने के भी अपने कुछ नियम हैं। अगर आप ईमानदारी के साथ उन नियमों का पालन करते हैं तो निश्चित रूप से रुद्राक्ष के जो परिणाम हैं वो तुरंत मिलते हैं। अब ये चौदह रुद्री चौदह मुखी जो रुद्राक्ष है, इसको धारण करने के लाभ क्या-क्या हैं? और ये तो हमने उन लाभों की बात करी अभी कि जो कुछ विशेष लाभ हैं। अब आपको कुछ दूसरे लाभ के विषय में भी बताने जा रहे हैं। देखिए, अगर आपके कुंडली में, चाहे आप मेल हैं या फीमेल, अगर मंगल दोष है तो उसके निवारण के लिए, और मैंने जैसा कहा कि शनि की साढ़े साती या ढैया है तो उसके दुष्प्रभावों को भी दूर करने में चौदह मुखी रुद्राक्ष सहायक होता है। दूसरा, जैसा मैंने कहा कि निर्णय लेने की क्षमता बहुत उत्तम हो जाती है और व्यक्ति बड़ा साहसी भी होता है। अपने जीवन में आने वाली बाधाओं को बहुत आसानी से उन्हें पार कर जाता है और जीवन में सफल होता है, विजयी होता है। तीसरा फायदा क्या है? यह व्यक्ति को शक्ति और अधिकार के पदों को प्राप्त करने में भी उनकी मदद करता है। जी हाँ, कि अगर आप इसको धारण करते हैं तो आप जहाँ पर भी कार्यरत हैं, किसी भी कार्य क्षेत्र में, वहाँ आपके अधिकार अधिकारों में वृद्धि कराता है ये, जिसको हम कहते हैं कि भाई पावर ज़्यादा मिल गई इस व्यक्ति को, तो ऐसा भी कार्य चौदह मुखी रुद्राक्ष कराता है। और कुछ अच्छे पदों पर आपको ये आपकी प्रमोशन, पदोन्नति, ये सब कराने में आपकी मदद करता है।
और प्रिय साथियों, chaudah mukhi rudraksha जैसा मैंने कहा था अभी कि शनि की साढ़े साती या शनि की ढैया या फिर शनि की स्थिति खराब है आपकी कुंडली में, उसके कारण कुछ अच्छे अशुभ परिणाम मिल रहे हैं, कुछ अच्छे परिणाम प्राप्त नहीं हो पा रहे हैं, तो अगर आप chaudah mukhi rudraksha को धारण करेंगे तो ये मान के चलिए कि शनिदेव को आपने प्रसन्न कर दिया और जो शनिदेव की ओर से आपको कुछ दुष्प्रभाव या दुष्परिणाम जो मिलने थे वो दूर होते हैं। शनिदेव जब प्रसन्न हो जाते हैं तो, और वो प्रसन्न तभी होते हैं जब आप chaudah mukhi rudraksha धारण कर लेते हैं और धारण करने के उपरांत नियमों का पूरी तरह ईमानदारी के साथ पालन करते हैं। और इतना ही नहीं, खाली शनिदेव ही क्यों, chaudah mukhi rudraksha को धारण करने पर तो सारे देव प्रसन्न होते हैं। इसकी तो ऐसी महिमा है chaudah mukhi rudraksha की। तो मेडिटेशन करते समय अगर आप मेडिटेशन करते हैं, ध्यान करते हैं, तो आपकी एकाग्रता को बनाने में ये आपकी बहुत मदद करता है chaudah mukhi rudraksha. और नंबर छः, देखिए बड़े बड़े व्यवसायी हैं, बिजनेसमैन हैं, राजनेता हैं, वरिष्ठ पदाधिकारी हैं, चाहे सरकारी महकमे में है, चाहे प्राइवेट डिपार्टमेंट में है, किसी ऑर्गेनाइजेशन में है, अगर आप इस रुद्राक्ष को धारण करते हैं chaudah mukhi को, तो ये बड़े लाभ प्राप्त कराता है और करा सकता है, क्योंकि यह उनके छठे सेंस को, सिक्स सेंस को और दूरदर्शिता को उसमें उसको मजबूत करता है और तभी व्यक्ति जो है बड़े बड़े डिसीजन बहुत आसानी से ले लेता है और उन डिसीजंस का फिर जो है लंबे अवधि तक उसका लाभ प्राप्त होता है। स्वास्थ्य में भी बड़ा लाभकारी सिद्ध होता है chaudah mukhi rudraksha. जैसे कि आर्थराइटिस और मोटापे से जुड़ी परेशानियों को दूर करने में यह आपकी बहुत मदद करता है और डर और सदमे को दूर करता है। किसी प्रकार का कोई भय या कोई सदमा अगर है तो आप तुरंत chaudah mukhi rudraksha धारण करें। और नसों से संबंधित विकार भी ठीक होते हैं इसको धारण करने पर, या फिर बवासीर जैसी जो परेशानी हो जाती है लोगों को, उनको chaudah mukhi rudraksha धारण करना चाहिए, उससे लाभ प्राप्त होगा। इसके अतिरिक्त मिर्गी हुई, पेट दर्द, कमजोरी, नपुंसकता, गर्भपात या फिर शुक्राणुओं की मतलब शुद्धि जैसे रोगों को ठीक करने में ये बहुत हेल्पफुल होता है। और शनि जो है chaudah mukhi rudraksha के अधिपति ग्रह माने गए। जी हाँ, यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में शनि अशुभ स्थिति में हो या कमजोर में हो या वक्री आस्थ हो, जैसा मैंने कहा था चर्चा के आरंभ में ही, तो आपको इस रुद्राक्ष को अवश्य धारण करना चाहिए। बहुत लाभकारी सिद्ध होगा आपके लिए।
अब इसको हम धारण करने की विधि भी आपको बता देते हैं अंत में कि चौदह मुखी रुद्राक्ष को आप किस प्रकार धारण करें। तो देखिए, मंगलवार की सुबह स्नान करने के पश्चात आप घर के पूजा स्थल के सामने पूर्व की ओर, पूरब की ओर मुंह करके बैठ जाएं तथा तांबे की एक थाली ले लें या तांबे की एक छोटी सी प्लेट तश्तरी ले लें, उस पर आप नौ पीपल के पत्ते रखिएगा तथा चौदह मुखी रुद्राक्ष को गंगा जल से शुद्ध करके वहाँ रख लें और फिर उसे थाली में, उसी थाली में पीपल के पत्ते और वहाँ पर ये इसको गंगा जल से शुद्ध करके रख लें चौदह मुखी रुद्राक्ष को, तथा इसके ऊपर चंदन का फिर लगाएं तिलक, सफ़ेद चंदन का। फूल अर्पित करें, पुष्प अर्पित करें, शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं और ओम नमः शिवाय इस मंत्र का एक सौ आठ बार जप करने से आप उस पर धूप और दीप का पूरा उसके ऊपर होना चाहिए। धूप और दीप का जो उस एक तरीके से धूप और दीप के ऊपर से उसको आप जब तक मंत्रों का उच्चारण करेंगे इस तरीके से रखें कि उसका जो निकलने वाला धुआं है वो उसी में जाए, तभी प्राण प्रतिष्ठा बहुत अच्छी तरीके से होगी। और इसके पश्चात चौदह मुखी रुद्राक्ष को एक लाल रेशम के धागे में पिरोकर या फिर सोने या चांदी की चेन में भी आप इसको कर सकते हैं धारण। ये है इसकी बहुत सिंपल मेथड, आसान विधि धारण करने की। तो ये थी चौदह मुखी रुद्राक्ष की विशेषताएं और उनसे मिलने वाले लाभ कि कौन-कौन सी बीमारियों के लिए दूर करने में ये सहायक सिद्ध होता है और किन-किन परेशानियों को दूर करने में ये सहायक सिद्ध होता है। तो मेरे विचार से प्रिय साथियों, चौदह मुखी रुद्राक्ष जैसा मैंने कहा एक बहुत दिव्य रत्न है। इसको धारण करने से तो अनेकों समस्याएं दूर हो जाती हैं जातक के जीवन से। तो जितना शीघ्र से शीघ्र आप इसको धारण करते हैं उतना ही आपके लिए लाभकारी रहता है। लेकिन इसके नियमों का भी पालन अवश्य करें, उसको ना भूलें, अन्यथा इसके प्रभाव मिलने जीवन में बंद हो जाते हैं। तो ये थी चर्चा चौदह मुखी रुद्राक्ष से मिलने वाले लाभ को लेकर के और उनकी विशेषताएं। आपको ये चर्चा कैसी लगी, पसंद आई तो आप इसको ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक से अधिक मात्रा में इसको शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इस चैनल से, इस प्रोग्राम के द्वारा जो इन्फॉर्मेशन उनके पास जाएगी उसका उन्हें लाभ प्राप्त हो। और अगर आप ये चाहते हैं आने वाले दिनों में astrology के टॉपिक पर जो भी वीडियोस हमारे बनते हैं उन सभी से उनकी नोटिफिकेशन और वो सारे वीडियोस सीधे आप तक पहुँचें, तो फिर आपको बेल आइकन दबाना है। जी, इसी के साथ अब हम अपनी वाणी को यहाँ विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी प्रिय श्रोतागणों और अपने दर्शकगणों से इजाज़त चाहेंगे। इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।